जै सोमनात श्रावन कुरुष्ण पंचमी के अवसर पर सोमनात महादेव को किया गया था विशेश रुद्राक्ष दर्शन श्रुंगार शिवजी के अश्रु से निर्मित शिवजी के प्रेम तपोबल और उनके त्याग का प्रतीक रुद्राक्ष शिवजी का अंश माना जाता है शिव पुराण में विद्विर्श्वर सहीता के अध्याई 23 में महाभाग व्यासमुनी कहते हैं कि शिव नाम, भस्म, रुद्राक्ष यह तीन त्रिवेणी संगम के समान पुरिकारी है जहां पर ये तीन उपलब्ध होते हैं उनके दर्शन करने मातर से त्रिवेणी संगम में सनान करने का पुरिय मिलता है शिव नाम को गंगा, विभूती को यमुना और रुद्राक्ष को सरस्वती कहा जाता है एक प्रसंग पर माता पारवती को शिव जी रुद्राक्ष का महायत्मे बताते हुए कहते हैं रुद्राक्ष उनका लिंग स्वरूप है जहां रुद्राक्ष का पूजन होता है वहाँसे लक्षमी माता दूर नहीं जाती, वहाँपर उपद्रव नहीं होता और रुद्राक्ष के पूजन करने वाले की मनो कामनायیں पुर्ण होती है सुमनाथ महादेव को विश्व शान्ती और भारत की प्रगती की प्रात्ना के साथ आज विशेश रुद्राक्ष नर्शन शंगार से शुशोवित किया गया था जै सुमनाथ